सभी को जोहार। आ, आज का वीडियो में हम लोग देखेंगे मेंसुरेशन के कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर एग्जाम में देखने को हमें मिलता है। यानी कि आज हम पढ़ने वाले हैं, जैसे आपने यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देख पा रहे हो, और इसमें लिखा हुआ है एस्केलन ट्राइंगल, यानी कि आज हम मेंसुरेशन के वो सारे सवाल करने वाले हैं जो त्रिभुज से रिलेटेड है, यानी कि विषमबाहु त्रिभुज से रिलेटेड है। एस्केलन ट्राइंगल का मतलब होता है विषमबाहु त्रिभुज, है ना। विषमबाहु त्रिभुज के जो सवाल होंगे जो प्रीवियस ईयर में आए थे उसको हम देखेंगे आज, ठीक है। विषमबाहु त्रिभुज, त्रिभुज उनके बारे में बात करेंगे। ये जो विषमबाहु त्रिभुज है इसके फॉर्मूला का जो वीडियोस है वो ऐप में आपको मिलेगा, द सक्सेस ऐप में, द सक्सेस ऐप। इस ऐप को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए, डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए और देखिएगा वहाँ पे एक पेड कोर्स है, उसके अंदर में मेंसुरेशन का एक क्या है फोल्डर है, और उस फोल्डर में जाइएगा तो उनकी फॉर्मूला सब आपको दिखाई देगा। एक एक फॉर्मूला मैंने बताया है, कहाँ से आया, कैसे आया, वो सारे मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना। आज हम उन्हीं फॉर्मूला का इस्तेमाल करके एस्केलन ट्राइंगल से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। पहले स्केलन ट्राइंगल होंगे, यानी कि विषमबाहु त्रिभुज का पढ़ाई हम लोग करेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे समद्विबाहु त्रिभुज, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे समबाहु त्रिभुज, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे समकोण त्रिभुज, ठीक है। चलिए, मैंने यहाँ पे छोटा सा फोटो बनाया। मैंने कहा ए, बी और सी नाम से एक विषमबाहु त्रिभुज है जिसमें तीनों भुजा अलग-अलग लंबाई की है, और मैंने एक हाइट भी ड्रॉ कर दिया, ठीक है ना। तो इनसे जुड़ा हुआ क्वेश्चन देखेंगे और उनसे जुड़ा हुआ जो फॉर्मूला इस्तेमाल करने लायक होगा वो सारे हम डिस्कस करेंगे। ओके, उम्मीद करता हूं समझ रहे हो। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिए और समझिए किस तरह से है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन देखिए, आसान क्वेश्चन है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लिखा है एक त्रिभुज में यदि दो भुजाओं की लंबाई 5 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर है तो तीसरी भुजा की लंबाई क्या हो सकती है, सोचिए। हालांकि ये ज्योमेट्री का पॉइंट है। ऐसा कोई एक त्रिभुज आपके जीवन में दिखाई दे जिसमें दो भुजा आपको गिवन है, एक भुजा 5 है, एक भुजा 8 है, तीसरा भुजा गायब है। मान लीजिए तीसरा भुजा हमारे पास गायब है, तो कैसे लाया जाए तीसरा भुजा? तो एक नियम आप सभी को मैंने जब ट्राइंगल का फॉर्मूला बताया था तो ट्राइंगल का फॉर्मूला बताते समय मैंने उससे पहले त्रिभुज से रिलेटेड बातें किया था, ट्राइंगल से रिलेटेड बातें किया था। मैंने कहा था त्रिभुज ऐसे ही नहीं होता, कोई भी मुँह उठा के त्रिभुज जैसे दिखाई दे तो हम मान नहीं सकते, बल्कि उसके भी कुछ पैरामीटर्स होते हैं, कुछ कुछ कंडीशन होता है, ऐसे हम किसी को त्रिभुज नहीं मान सकते, ठीक है ना। ऐसे भी, ऐसे ही त्रिभुज नहीं मान सकते, बल्कि उसमें गुण क्या होता है कि कहा जाता है, हमारे दादाजी लोग ये कहा है कि दुनिया का कोई भी त्रिभुज क्यों ना हो, उनमें से, है ना, त्रिभुज में चार चार भुज, सॉरी, तीन भुजा होती है, तो तीन भुजा में से किन्हीं दो भुजाओं को अगर हम जोड़ेंगे तो तीसरे भुजा से लंबी हो जाती है, मतलब ज्यादा हो जाती है। अर्थात इन दोनों को जोड़ेंगे, यानी कि पांच प्लस आठ को जोड़ेंगे तो वो किससे बड़े होंगे? तीसरे भुजा से बड़े होंगे। और अगर इन दोनों को घटाएंगे, क्या करेंगे? घटाएंगे तो उनसे छोटी होती है, अर्थात घटाने पर छोटी होगी। मैंने यही कहा था कोई एक त्रिभुज हो, उसमें ए रहेगा, बी रहेगा, सी रहेगा, तो मैं बोल सक बोल सकता हूं कि ए बी जो है ऑलवेज ग्रेटर देन सी होगा, बी सी जो है ऑलवेज ग्रेटर देन ए होगा, और ए सी जो है वो ऑलवेज ग्रेटर देन बी होगा। इसके अलावा ए माइनस बी बराबर हो, बी बराबर नहीं बल्कि छोटा होगा किससे? सी से। उसी तरह बी माइनस सी किससे छोटा होगा? ए से। उसी तरह ए माइनस सी किससे छोटा होगा? बी से। और यहाँ पे एक मोड लगा दिया जाता है, इसी के बारे में आपको बताया था, बताया था, बिल्कुल बताया था। यही कंडीशन यहाँ पे फॉलो होता है। तो सीधा सीधा लिखेंगे यहाँ पे तो आपके पास आ जाएगा तेरह, और यहाँ तो आज आपके पास आ जाएगा तीन। यानी कि ऐसे कोई संख्या जो तेरह से तो छोटा होगा लेकिन तीन से बड़ा होगा, तो तीन तो हो नहीं सकता, तीन से बड़ा होना चाहिए, तो चार हो सकता है। चौदह, चौदह तो तेरह से बड़ा हो गया, दो तो तीन से छोटा हो गया, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता, यानी कि हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर चार होगा, क्योंकि तीन से बड़ा होना चाहिए, तेरह से छोटा। ठीक है, उम्मीद करता हूं बात समझ गए। वही बात यहाँ पे भी समझाना चाह रहा है वो, उम्मीद करता हूं इसका आंसर आप बता पाओगे। यहाँ पे भी एक त्रिभुज लिखा हुआ है, बनाया हुआ है, चार है, दस है और यहाँ गायब है, इसको ए नाम दे दिया है। तो इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे तो इनसे ये छोटा होगा, और इन दोनों को अगर हम घटाएंगे तो उनसे ये बड़ा हो, मतलब ये छोटा होगा। तो इनको सॉल्व करेंगे तो चौदह होगा और इनको सॉल्व करेंगे तो छः होगा, यानी कि यही हमारे पास ऑप्शन में दिखना मांगता है। तो कहाँ है वो? ए नंबर ऑप्शन।
ठीक है, उम्मीद करता हूँ बात समझ रहे हो। चलिए, ये मेंसुरेशन के जो एस्केलन ट्रायंगल है उससे रिलेटेड ये पहला वीडियो है, उसके बाद दूसरा आएगा, तीसरा आएगा, इस तरह के वीडियोस आपको मिलेंगे। अगर यहाँ नहीं मिलेंगे तो ऐप में मिलेंगे, ऐप में सीरियल वाइज रखा हुआ है, ठीक है ना। हाँ, उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका आधार सात सेंटीमीटर और उसके संगत ऊंचाई दे रहा है। बाबू, एक त्रिभुज ऐसा अगर कहीं दिखाई दे, देखिए 2023 में इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए थे। ये लंबवत है तो ये भुजा आपको मान लेना है ये वाला को, यानी कि आधार सात है और उसका ऊंचाई जो है बिरासी है। तो इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला तो जानते हो ना, हमने कहा था हाफ इंटू आधार इंटू ऊंचाई, हाफ इंटू आधार इंटू ऊंचाई, तो ये होगा 41, कट जाएगा, सात के सात होगा, सात चार अट्ठाईस होगा, और यही आपके पास ऑप्शन में दिखना माँगता है, और ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी। ठीक है जी, आगे चला जाए और इस सवाल को भी एक बार देख लेता हूँ। त्रिभुज की एक भुजा 15 सेंटीमीटर है और संगत ऊंचाई 6 सेंटीमीटर। देखिए संगत ऊंचाई तो ऐसे ही सेम है, ऐसे ही है। इसका जो आधार होगा, भुजा होगा, ये 15 है और उसका ऊंचाई 6, तो हाफ इंटू आधार इंटू ऊंचाई होगा, तो तीन पंद्रह पैंतालीस हमारे पास आंसर होगा। और ऑप्शन नंबर कौन सा मार देंगे, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में जाता। उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी दो भुजाओं की लंबाइयाँ 4 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर है और उनके बीच का कोण 45 डिग्री है। बहुत अच्छा है, इससे रिलेटेड फॉर्मूला भी बताया था। ऐसा कभी भी जीवन में कोई त्रिभुज हो उसमें दो भुजा दे दिया, इधर भी उधर भी, किधर भी कर सकते हैं आप, दो भुजा का मेजरमेंट दिया है और इनके बीच का एंगल 45 डिग्री है। तो मैंने इसका क्षेत्रफल बताया था, कहा था हाफ इंटू ये दोनों आसन्न भुजा है तो उनको गुना किया जाता है और इंटू साइन में थीटा लगा दिया जाता है, बस हो गया। जब इनको सॉल्व करेंगे तो ये दो से कटेगा तो 10 होएगा और ये जो साइन कितना डिग्री है 45, इसका होता है एक बटा रूट टू। जब इनको सॉल्व करेंगे तो ऊपर नीचे रूट टू रूट टू से क्या किया जाएगा, गुना किया जाएगा। क्या किया जाए, गुना किया जाएगा। तो ऊपर नीचे जैसे हम रूट टू रूट टू से गुना कर देंगे तो ये पाँच होगा और पाँच रूट टू आ जाएगा हमारा आंसर, पाँच रूट दो आ जाएगा हमारा आंसर। यही हमारे पास कहानी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में जाते हैं और इस सवाल को भी एक बार देख लो। बोला एक त्रिभुज में यदि दो भुजाओं की लंबाई पाँच और आठ है तो ये सवाल तो यार पहले ही बना चुके हो, इस सवाल को इग्नोर मारो। नेक्स्ट, ये सवाल कैसा है, बोला एक त्रिभुज की भुजाएँ धन पूर्णांक है, धन पूर्णांक मतलब इंटीजर में है। यदि दो भुजाओं के माप 6 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर है तो ऐसे विशिष्ट त्रिभुजों की संभावित संख्या ज्ञात करें। संभावित संख्या मतलब त्रिभुजों की संख्या चाहिए दोस्तों। तो देखिए कैसे ढूंढेंगे हम। इस प्रकार के एक त्रिभुज है और इस त्रिभुज में दो भुजा दे रखा है, छह और तीन, तीसरा भुजा नहीं है। अच्छा, तो तीसरा भुजा नहीं है तो उस तीसरा भुजा का जो मेजरमेंट होगा वो क्या होगा? तो बोलेंगे सर छह और तीन को जोड़ेंगे नौ होगा और उनको घटाएँगे तो तीन होगा, यानी कि तीन से बड़ी होनी चाहिए और नौ से छोटी होनी चाहिए एक्स का मान। अच्छा, तीन से बड़ी मतलब चार हो सकता है, पाँच हो सकता है, छः हो सकता है, सात हो सकता है, आठ हो सकता है, मतलब टोटल पाँच हो सकता है। यानी कि x का मान पाँच होगा, इसका मतलब पाँच प्रकार से त्रिभुज बन सकते हैं, इसीलिए हमारा आंसर होगा क्या? पाँच। हमारा आंसर क्या होगा? पाँच, क्योंकि पाँच प्रकार से, क्योंकि x का मान पाँच है तो पाँच प्रकार से आंसर हो सकता है। त्रिभुज, त्रिभुजों की जो विशिष्ट संभावित संख्या होगी वो पाँच ठो होगी। ठीक है जी, चलो आगे बढ़ा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है एक बार देख लेता हूं। एक त्रिभुज की भुजाएँ आठ, बारह और सोलह सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए इसमें तीनों भुजा आपको दे दिया, ऊंचाई नहीं दिया, आधार नहीं दिया और कुछ नहीं दिया। इसका मतलब हमें वही चीज चाहिए जो हमारे दादाजी ने कहा था। हमारा दादाजी ने कहा था अगर कोई ऐसा त्रिभुजाकार मैदान हो, क्या आकार? त्रिभुजाकार मैदान हो, तो दादाजी का नाम हीरोन है। सुने हैं आपने, मिस्र के रहते, मिस्र में रहते थे, है ना, तो मिस्र में रहते थे और उसका नाम था हीरोन का सूत्र। हीरोन का सूत्र आपने सुना होगा, हीरोन का सूत्र, तो उसी सूत्र से हम बना सकते हैं, ठीक है ना, फॉर्मूला से बना सकते हैं। पहले अर्ध परिमाप निकालेंगे तो आठ और बारह होगा बीस और बीस और सोलह होगा छत्तीस, यानी कि छत्तीस को दो भाग करेंगे तो अठारह होगा। हीरोन का सूत्र से हमें एरिया चाहिए, तो एरिया बराबर होता है root over S, S minus A, S minus B, बताए थे जी, और एस माइनस सी, यही फॉर्मूला होता था। तो एक काम करिए, आप ना एस अठारह को यहाँ रखिए, अठारह से एक बार आठ को घटाइए, एक बार बारह को घटाइए अठारह से, और एक बार सोलह को घटाइए अठारह से, बस यही हुआ। तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे अठारह दुगने छत्तीस होता है, इसका मतलब छः निकलेगा। यहाँ दस और साठ है, इसका मतलब पंद्रह चौके साठ होता है, चौके से दो निकलेगा और पंद्रह रह जाएगा, इसका मतलब बारह रूट अंडर क्या होगा, पंद्रह। और वो कहाँ है, तो आप बोलेंगे सर डी नंबर ऑप्शन। कौन सा नंबर? डी नंबर, यही आपके पास आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
और इस क्वेश्चन को भी देखते हैं। आरआरबी एनटीपीसी के लिए बहुत काम के हैं। वो है ना, बहुत ज़्यादा काम के हैं। तो सुनिए, इसमें भी तीनों दिया हुआ है तो इसका आंसर तो आपको दिखाई भी दे रहा होगा। ये तो इसको देख लेना आप खुद है। वही हीरोन का सूत्र लगा देना, आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये कैसा लिखा है? एक त्रिभुज का क्षेत्रफल छियानबे सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसकी एक भुजा की लंबाई 24 सेंटीमीटर है। तो त्रिभुज का एक भुजा पर सम्मुख सिर से खींचे गए लंब की लंबाई बताइए। बाबू कितना प्यारा सा बात बोला। बोला एक ऐसा एक त्रिभुज होगा और उसमें एक भुजा आपको 24 दिया है और उसी से लंबवत, उसी के संगत लंबवत या सम्मुख शीर्ष से लंबवत, इसको ऊंचाई कहते हैं। और क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है हाफ़ इंटू आधार इंटू ऊंचाई, और इसी क्षेत्रफल का मान सम्मान दिया है। तो बारह आठे छियानबे यानी कि एक्स का मान आठ होगा और सेंटीमीटर होगा। उम्मीद करता हूँ बात समझ रहे हो, है ना। नेक्स्ट, जैसे इस सवाल को भी एक बार हम देख लेते हैं। इस सवाल में क्या बोला, यदि एक त्रिभुज की एक भुजा सात इकाई है और इसका परिमाप 18 इकाई के बराबर है तो क्षेत्रफल ऐसा हो तो अन्य दो भुजाओं का मान क्या हो सकता है। अच्छा सवाल है, देख लीजिए कैसे होगा। एक त्रिभुज ले लीजिए कोई भी और उसमें ए नाम दीजिए, बी नाम दीजिए, सी नाम दीजिए। एक भुजा दे दिया है तो उसको सात मान लीजिए और परिमाप दिया है मतलब A plus B plus C बराबर में दिया है परिमाप 18 इकाई, तो ए प्लस बी का मान क्या होगा, ग्यारह। क्यों? क्योंकि सी का मान सात है तो सात घटा दिया। अच्छा, इसका एरिया गिवन है कितना, उतना। तो रुकिए जरा कैसे करें। हम्म, एक काम करिए, एक जन को ना एक्स मान लीजिए, तो दूसरा क्या होगा, ग्यारह में से जो बचा खुचा है वही होगा। ऐसा होगा कि नहीं? लेकिन मैं ऑप्शन से डील करूँगा तो ज्यादा फायदा होगा। जैसे मैं ऑप्शन से कैसे डील करता हूं देखिए, अच्छा लगेगा। देखिए ऑप्शन से कैसे डील करता हूं। आपको अर्ध परिमाप ढूंढना है। अर्ध परिमाप तो 18 का आधा करने से होगा जो कि 9 है। ओके, आप सभी को मालूम होगा हीरोन का सूत्र के बारे में, root over S into S में से एक बार किसको घटाया जाएगा, ए को। एक बार एस में से ए को घटाओगे आप जी, और एक बार घटाओगे एस में से बी को, और एक बार सी को। सी तो सात है, इसका मतलब दो आ जाएगा। और तब जाके इसका क्षेत्रफल गिवन है एक सौ कितना, आठ।
सुनिए तब तो एक काम करिए, इधर भी रूट है, उधर भी रूट है तो रूट को क्या देंगे? पटक पटक देंगे ना? जी तो हटा देंगे यार, सेम है तो हट जाएगा तो हट जाएगा तो यहाँ बचेगा क्या? तो बोले सर नौ दुगने अट्ठारह बचेगा, हालाँकि नौ गुना नौ माइनस ए और नौ माइनस बी और इंटू में दो है और बराबर में 108 होगा तो नौ बारह एक सौ आठ आ जाएगा। और यहाँ पे नौ माइनस ए है और यहाँ पे नौ माइनस बी है और यहाँ छः होगा। तो आप ऑप्शन से छांटो, ऑप्शन से ऐसा क्या छांटोगे? तो ऑप्शन देखो आप, जैसे पहला ऑप्शन मैंने लिया, अगर पहला ऑप्शन लिखेंगे तो ए का मान छः लिखिए तो तीन आ जाएगा, और नौ यहाँ पे यहाँ पे पाँच रखिए बी का मान तो चार आ जाएगा, तो चार और तीन को गुना करने से बारह हो रहा है, छह तो नहीं हो रहा है, इसका मतलब पहला ऑप्शन नहीं है। दूसरा, अगर मैं इसको लेके आता हूं तो पॉइंट में आ जाएगा, क्या में? पॉइंट में। अच्छा थोड़ा गोटा वाला देख लेते हैं, सात को रखता हूं यहाँ तो दो आ जाएगा, चार को यहाँ रखता हूं तो पांच आ जाएगा, तो दस बन रहा है, इसका मतलब ये भी गलत है। अच्छा इनको रखिए तब, तीन को पहले लिखेंगे तो छः होगा, आठ को यहाँ लिखेंगे तो एक होगा, इसका मतलब छः एक छः मैच कर रहा है, इसका मतलब यही आपके पास आंसर होगा। और देखिए ना, इनको जोड़ने से ग्यारह भी हो रहा है, इनको भी जोड़ने से ग्यारह, इनको भी जोड़ने से ग्यारह, इनको जोड़ने से भी ग्यारह, सब में ग्यारह हो रहा है, इसलिए यही हमारा आंसर है, क्योंकि हमारा मैच कर रहा है, क्योंकि ए का मान बैठा दिया क्या तीन और बी का मान बैठा दिया क्या आठ। बस इस तरह से करने से आपको टाइम बचेगा, ठीक है। आगे चलता हूं और नेक्स्ट क्वेश्चन में भी एक बार देख लेते हैं। यदि 12 सेंटीमीटर आधार वाले एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 12 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है तो त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करें। किसकी ऊंचाई? त्रिभुज की ऊंचाई ज्ञात करिए बोल रहा है, ठीक है जी। तो लफड़ा तो नहीं है, आधार दे दिया है, बोला 12 सेंटीमीटर आधार वाले एक त्रिभुज का क्षेत्रफल, 12 सेंटीमीटर आधार वाले एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 12 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है। तो त्रिभुज ऐसा है, इसका आधार 12 है, ऊंचाई नहीं है, इसका मतलब हाफ इंटू आधार इंटू ऊंचाई होगा। इसका क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल के बराबर है जिसका 12 सेंटीमीटर भुजा है, तो 12 सेंटीमीटर भुजा मतलब 144 होगा इसका क्षेत्रफल तो, क्योंकि वर्ग का क्षेत्रफल होता है ए का स्क्वायर भुजा का स्क्वायर, तो 12 इधर आ जाएगा और एच का मान 24 आ जा रहा है। तो अगर एच का मान 24 है तो यही तो चाहिए था हमें, अलग थोड़े चाहिए, बस हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तलाश में हम चलते हैं और यहाँ क्या लिखा है, यदि चौंसठ सेंटीमीटर परिमाप वाले एक त्रिभुज की अंतःत्रिज्या 8 सेंटीमीटर है, आप सभी को मैंने कहा था ऐसा कोई भी त्रिभुज हो और अगर विषमबाहु त्रिभुज हो तो इसके जो अंतः त्रिज्या होगा इसको कहा जाता है। ये वाला ए भुजा समझ लीजिए, ये वाला बी भुजा समझ लीजिए, ये वाला सी भुजा समझ लीजिए। तो आर का मान होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा अर्ध परिमाप, त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा अर्ध परिमाप। तो आप बोलेंगे सर त्रिज्या तो दिया है आठ और अर्ध परिमाप तो निकलेगा क्योंकि चौसठ परिमाप है तो उसका आधा, तो चौसठ का आधा बत्तीस होगा, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल तो निकल जाएगा आठ दुगने छः और आठ तिया पच्चीस, और यही आपके पास आंसर है। कहाँ है वो दो सौ छप्पन कहाँ है? तो आप बोलेंगे सी नंबर में है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ बात समझ में आ रहा होगा। चलिए एक और क्वेश्चन देखता हूँ और इस सवाल को भी देखिए कैसे कैसे लिखा है, उसी तरह से लिखा है, सेम सवाल है, सेम सवाल है। ये सोचिए आरआरबी जेई में भी पूछा है, सीधा लिखेगा अर्ध परिमाप, सॉरी अंतः त्रिज्या बराबर त्रिभुज का क्षेत्रफल बटा अर्ध परिमाप। हमें क्षेत्रफल चाहिए, इसका मतलब आर गुना एस होना चाहिए। आर आपको साढ़े तीन दिया है और एस उसका आधा चौदह होगा, यानी कि होगा पैंतीस बटा दो, दो नहीं दस, पैंतीस बटा क्या दस और इंटू में चौदह, तो आ जाएगा कितना सात दुगने और पांच साते कितना हो जाएगा बाबू फोर्टी नाइन, और यही आपके पास आंसर हो गया। ठीक है, हम्म ये होगा पांच साते सात साते उनचास। तो उम्मीद करता हूं ये सवाल आपने देखा समझा। आगे थोड़ा लेवल वाला क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। तब तक के लिए सभी को धन्यवाद। अगर इस वीडियो में आप नए हैं, यानी कि इस चैनल में नए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पसंद आता है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कुछ फीडबैक दीजिए ताकि हमें भी पता चले आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। ठीक है, तो चलिए सभी को धन्यवाद, सभी को जोहार।